Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I am Chandni Sahu. Today I am going to start second part of the chapter 18 from class 8th. तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने पॉल्यूशन के बारे में देखा था, पॉल्यूटेंट क्या होते हैं, एयर पॉल्यूशन क्या होता है और ये किस तरीके से एयर पॉल्यूशन बनता है और हमारे लिए कितना हार्मफुल होता है, ये सारी चीज़ों को हमने कवर किया था पिछले वीडियो में। आज हम लोग देखेंगे केस स्टडी द ताजमहल से। Over the past two decades, India's most famous tourist attraction, the Taj Mahal, located in Agra, has become a matter of concern. तो पिछले टू डिकेड से, टू डिकेड का मतलब देखिए, वन डिकेड मतलब होता है टेन ईयर, यहाँ पे टू डिकेड यूज किया गया है मतलब ट्वेंटी ईयर से। तो यहाँ बताया जा रहा है पिछले बीस सालों से जो ताजमहल है वो आगरा का जो ताजमहल है वो टूरिस्ट के लिए अट्रैक्शन पॉइंट बना हुआ है, लेकिन आज वो क्या हो गया है, मैटर ऑफ कंसर्न बन गया है। मतलब जो ताजमहल है वो मैटर ऑफ कंसर्न बन गया है। Expert have warned that pollutant in air are discolouring its white marble, so it is not only living organism that get affected by polluted air, but non-living things like building, monument and statue also get affected. तो देखिए जो, ये जो ताजमहल है वो एयर पॉल्यूशन के कारण जो इसका वाइट मार्बल है वो येलो सा हो गया है। मतलब यहाँ पे बताया जा रहा है कि एयर पॉल्यूशन जो है वो कितना ज़्यादा हार्मफुल है हम लोगों के लिए। जो एयर पॉल्यूशन है वो केवल लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए नहीं बल्कि नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म जैसे बिल्डिंग हो गए, मॉन्यूमेंट्स हो गए, स्टेच्यू हो गए, तो उनको भी अफेक्ट करता है। The industries located in and around Agra like rubber processing, automobile, chemical and specially the Mathura oil refinery have been responsible for producing pollutant like sulfur dioxide and nitrogen oxide. तो देखिए जो आगरा है, आगरा के आसपास की जो इंडस्ट्री है, है ना, तो आगरा के आसपास जो इंडस्ट्री है वो किस तरीके की है, रबर प्रोडक्शन हो रहा है, ऑटोमोबाइल है, केमिकल है और उसके अलावा मथुरा पे ऑयल रिफाइनरी है। तो देखिए इनमें से क्या होता है, हार्मफुल सब्सटेंसेस निकलते हैं जिससे बहुत सारी हार्मफुल गैस बनती है, जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, नाइट्रोजन ऑक्साइड हो गया। ये पॉल्यूटेंट्स होते हैं जिसके कारण हमारे ताजमहल को अफेक्टेड करते हैं। These gases react with the water vapour present in the atmosphere to form sulphuric acid and nitric acid. तो ये जो गैस है वो वाटर से क्रिया, वाटर जो है हमारे एटमॉस्फेयर पे और एयर जो है उससे रिएक्ट करके सल्फ्यूरिक और नाइट्रिक एसिड बनाती है। The group the acidic group down with rain making the rain acidic. तो ये जो एसिड है वो ऊपर की ओर जाते हैं एटमॉस्फेयर पे मिल करके और पानी के थ्रू वापस में पानी के साथ बरसते हैं, नहीं रेन एसिडिक हो जाती है। This is called the acid rain और इसी को हम लोग एसिड रेन बोलते हैं। मतलब एसिड रेन क्या होता है, जब पानी के साथ बहुत सारे एसिड गिरते हैं तो उसको हम लोग एसिडिक रेन बोलते हैं, एसिड रेन बोलते हैं। Acid rain corrodes the marble of the monument. The phenomena is also called the marble can-, marble cancer. तो देखिए जो, अ, एसिड रेन है वो हमारे मोन्यूमेंट के मार्बल को कोरोड करता है, हार्म पहुंचाता है। तो इस फिनोमेना को हम क्या बोलते हैं, मार्बल कैंसर बोलते हैं। Suspended particulate matter such as the soot particle emitted by Mathura oil refinery has contributed toward the yellowing of the mar-, marble. तो देखिए और इसके अलावा जो, अ, मथुरा ऑयल रिफाइनरी है वहाँ से बहुत छोटे-छोटे से पार्टिकल्स निकलते हैं, एमिट होते हैं, जो कि हमारे मार्बल को येलो कलर का बना देते हैं। The Supreme Court has taken several steps to save the Taj Mahal. It has ordered industries to switch to cleaner fuel like CNG and LPG. तो देखिए जो हमारी गवर्नमेंट है वो बहुत सारे स्ट्रिक्ट रूल बनाती है, मतलब वो उसने उन्होंने इंडस्ट्री को सीधे बोल दिया है कि आप अपने फ्यूल को स्विच करिए, किस पे, सीएनजी और एलपीजी पे। तो moreover the automobile should switch over to unleaded petrol in the Taj zone. तो जो ताजमहल के आसपास जो भी इंडस्ट्रीज वगैरह हैं उनको तो स्पेशली इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि आप पेट्रोल यूज करना है तो अनलीडेड पेट्रोल यूज करिए। देखिए होता क्या है, जो रिफाइनरी फैक्ट्री वगैरह होती है, इंडस्ट्री वगैरह होती है, वहाँ पे पेट्रोल डीजल का यूज किया जाता है और पेट्रोल डीजल जो होता है उस पर लेड होता है, तो वो हमारे हार्मफुल, हमारे मोन्यूमेंट के लिए, हमारे, अम, हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं। तो उनको बोला जाता है कि आप जो भी फ्यूल यूज करते हैं तो आप उसको स्विच करिए किस पे, सीएनजी और एलपीजी पे, जो कि हमारे लिए नुकसानदायक नहीं होती हैं। Discuss with your elders and see what they have to say about the condition of the Taj 20 और 30 ईयर एगो। तो आप अपने एल्डर्स से डिस्कस करिए कि आज से 20 से 30 साल पहले ताजमहल की क्या कंडीशन थी। Try to procure a picture of the Taj Mahal for your scrap book. Next है, uh, greenhouse effect. This is very important topic. You know that the sun rays warm the earth's surface. A part of the radiation that falls on the earth is absorbed by a part and a part is reflected back into space. तो देखिए क्या होता है, हम लोग जानते हैं कि जो हमारा सन है वहाँ से, अ, गर्म रे निकलती हैं और हमारे अर्थ सरफेस पे आती हैं और अर्थ सरफेस को वार्म करती हैं। अब देखिए इस रेडिएशन का जो पार्ट है, कुछ पार्ट तो अर्थ के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और कुछ पार्ट जो है वो स्पेस पे रिफ्लेक्टेड हो जाता है। A part of the reflected radiation is trapped by the atmosphere. और जो रिफ्लेक्शन, अ, रिफ्लेक्टेड पार्ट है रेडिएशन का वो एटमॉस्फेयर पे ट्रैप्ड कर लिया जाता है। The trapped radiation further warm the earth. और जो ट्रैप्ड रेडिएशन है वो हमारे अर्थ को वार्म करती रहती है, मतलब गर्म करती है। If you have seen a greenhouse in a nursery or elsewhere, recall that the sun heat is allowed to get in, uh, but is not allowed to go out. The trapped heat warms the greenhouse. The trapping of the radiation by the Earth's atmosphere is similar. This is why it is called the greenhouse effect.
देखिए यहाँ पे ग्रीन हाउस नर्सरी की बात की जा रही है तो ग्रीन हाउस ऐसी घर, ऐसे घर होते हैं जहाँ पे क्या होता है, सन की रेडिएशन अंदर आ जाती है लेकिन बाहर जाने नहीं दिया जाता है, और ट्रैप्ड की हुई जो हीट है वो ग्रीन, अम, जो प्लांट लगे हैं उसको गर्म करती रहती है। तो इस तरीके से, अ, काम होता है। सेम जो ग्रीन हाउस गैस होती हैं सन को रेडिएट करके गर्म करती हैं और वैसे ही एटमॉस्फेयर रेडिएशन को अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है और इस सारी प्रोसेस को हम ग्रीन हाउस प्रोसेस बोलते हैं। Without this process life would not have been possible on the earth. यदि, अ, ये प्रोसेस नहीं होगी तो हमारी, अ, लाइफ जो है वो पॉसिबल नहीं है अर्थ सरफेस में। But now it threatens life. Excess of CO2 in the air is one of the gases responsible for this effect. तो देखिए जो CO2 है वो, अ, इस इफेक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। You know that CO2 is one of the component of air. You have also studied. देखो हम लोग जानते हैं कि जो CO2 होती है वो एयर की एक कंपोनेंट होती है। But you have also studied the role of carbon dioxide in plant, but if there is excess of CO2 in the air, it act as a pollutant. तो देखिए हम लोग जानते हैं जो CO2 होती है वो ग्रीन हाउस के लिए, अ, ग्रीन हाउस के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है और ये प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल भी, अ, प्ले करती है, मतलब प्लांट्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी होती है। बट यदि हम लोग CO2 को बहुत ज़्यादा एक्सेस करने लगे, मतलब बहुत ज़्यादा उसका यूज करें, तो ये पॉल्यूटेंट की तरह भी एक्ट करती है, मतलब हमारे लिए हार्मफुल है। तो यही यहाँ पे बताया जा रहा है। Can you help Paheli find out the answer to her question. क्या आप हेल्प करेंगे पहेली की उसके क्वेश्चन के आंसर्स को फाइंड करने के लिए। On the one hand CO2 is continuously being released because of human activity. देखिए क्या होता है, एक तरफ तो CO2 जो है वो ह्यूमन एक्टिविटी की तरफ से डे बाय डे रिलीज होती जा रही है। On the other hand area under forest is decreasing. Plant utilize CO2 from the atmosphere for photosynthesis, thereby decreasing the amount of CO2 in the air. तो देखिए एक तरफ क्या हो रहा है, हमारी ह्यूमन एक्टिविटी की तरफ से CO2 बढ़ती जा रही है और दूसरी ओर हम लोग क्या कर रहे हैं, फॉरेस्ट को ख़त्म कर दे रहे हैं। तो प्लांट जो है वो CO2 को यूटिलाइज करते हैं एटमॉस्फेयर से फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के द्वारा, और जब प्लांट ही नहीं रहेंगे तो CO2 क्या होगा, बढ़ती जाएगी। भाई जब प्लांट नहीं है, ह्यूमन एक्टिविटी के द्वारा CO2 बहुत ज़्यादा होता जा रहा है, तो CO2 हमारे लिए फ़ायदेमंद है बट नुकसानदायक भी है, क्योंकि CO2 की मात्रा ज़्यादा बढ़ जाएगी तो ये हमारे लिए अच्छा नहीं है। Thereby decreasing the amount of CO2 in the air, deforestation lead to an increase in the amount of CO2 in the air because the number of tree which consume CO2 is reduced. Human activity thus contribute to accumulation of CO2 in the atmosphere. CO2 trap heat and does not allow it uh, it escape into space. As a result, the average temperature of the earth atmosphere is gradually increasing. This is also called the global warming. तो देखिए यहाँ पे पूरा का पूरा आपको ग्लोबल वार्मिंग की प्रोसेस समझाया गया। देखिए ग्लोबल वार्मिंग होता क्या है, मैं आपको इन शॉर्ट बताऊँ। ग्लोबल वार्मिंग का मतलब होता है अर्थ सरफेस का गर्म होना। और अर्थ सरफेस कब गर्म होगी? जैसे सी ओ टू बढ़ रहा है हमारी एक्टिविटी की वजह से और प्लांट हम लोग कम करते जा रहे हैं, तो सी ओ टू क्या हो रहा है, एब्जॉर्ब नहीं हो रहा, तो सी ओ टू हमारे एटमॉस्फेयर पे उसकी जो क्वांटिटी है वो बहुत ज़्यादा होती जा रही है। और जब सी ओ टू बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो हमारे अर्थ सरफेस को वो गर्म कर देता है और इसी प्रोसेस को बोला जाता है ग्लोबल वार्मिंग। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है, इसको भी आप लोग बहुत अच्छे तरीके से याद करिएगा। आप नाइन्थ टेंथ पे इसको डिटेल से पढ़ेंगे। और Other gases like methane, nitrous oxide and water vapor also contribute to the, uh, toward this effect. Uh, this effect. तो देखिए और अदर गैसेस जैसे मीथेन हो गई, नाइट्रस ऑक्साइड हो गई, वाटर वेपर हो गई, तो इस इफेक्ट के लिए वो भी जानी जाती हैं। Like C O two, they are also called green house gases. तो ये सभी गैस जो है वो ग्रीन हाउस गैसेस के नाम से जानी जाती है। Global warming has become a major concern for government world wide. Many countries have reached an agreement to reduce the emission of greenhouse gases. The Kyoto Protocol is such one such agreement. तो देखिए ग्लोबल वार्मिंग जो बढ़ रही है वो हमारे, अ, गवर्नमेंट के लिए वर्ल्ड वाइड एक मेजर प्रॉब्लम है और बहुत सारी कंट्री इस एग्रीमेंट में पहुँची हैं कि हमें ग्रीन हाउस गैसेस को के एमिशन को रिड्यूस करना है और इसके लिए क्योटो प्रोटोकॉल भी बनाया गया है। Boojho is surprise to hear that an increase in the Earth's temperature by even as little as 0.5 degree Celsius can have such a serious effect. तो पहेली जो है वो इस बात से सरप्राइज्ड है क्योंकि उसने सुना है कि अब तक जो अर्थ टेम्परेचर है वो ओनली 0.5 डिग्री ही बढ़ा है और ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा सीरियस इफेक्ट दे रहा है। मतलब इतनी सी सी ओ टू की मात्रा बढ़ी है और फिर भी ये हमारे लिए इतना डेंजर इफेक्ट है। Paheli tells him that she has had read, uh, in the newspaper recently that the Gangotri glacier in the Himalayas has started melting because of global warming. तो पहेली ने अभी पढ़ा है न्यूज़पेपर पे कि जो गंगोत्री ग्लेशियर्स हैं हिमालय के वो धीरे-धीरे मेल्ट हो रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग के कारण। अब देखिए व्हाट कैन बी डन, अब हम लोग क्या करें कि ये सब इतना बढ़ रहा है जिससे ना बढ़े। What can we do to reduce air pollution, हम क्या कैसे एयर पॉल्यूशन को रिड्यूस कर सकते हैं। There are many success story in our fight against air pollution. हम लोगों ने बहुत सारी स्टोरी को पॉल्यूशन के खिलाफ लड़ने के लिए पढ़ा है। For example, a few year ago Delhi was one of the most polluted cities in the world. तो कुछ समय पहले क्या था, जो दिल्ली था वो हमारे वर्ल्ड के सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड शहर में से माना जाता था। It was being choked by fumes released from automobile running on diesel and petrol. तो बहुत सारी गैसें जो होती थी वो यहाँ से निकलती थी डीजल और पेट्रोल के बर्न होने से, क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा व्हीकल वगैरह हैं, इस वजह से डीजल पेट्रोल यूज किया जाता है। A decision was taken to switch to fuel like CNG. तो डिसीजन ये लिया गया कि जो वहाँ पे फ्यूल यूज किए जा रहे हैं वो सीएनजी या फिर अनलीडेड पेट्रोल को स्विच किया जाए, मतलब कि अनलीडेड पेट्रोल या फिर सीएनजी गैस को यूज किया जाए। These measure have resulted in cleaner air for the city. और इसका रिजल्ट ये हुआ कि वहाँ की जो एयर थी वो क्लीन हो गई। You might know of some other example for your area regarding reduction of air pollution, share these with your friend. तो आप भी अपने आसपास के एरिया के लिए uh, किस तरीके से पॉल्यूशन को कम कर सकते हैं या अपने फ्रेंड के साथ आप शेयर करिए। The quality of air at various location is monitored regularly by government and other agencies. जो एयर की क्वालिटी है हर पर्टिकुलर एरिया में वो रेगुलरली गवर्नमेंट और अदर एजेंसी के द्वारा मॉनिटर्ड की जाती है। We can use this idea, this data to generate awareness about air pollution among friend and neighbour. तो इस डाटा का यूज करके हम लोग क्या करते हैं कि कितना अवेयरनेस है एयर पॉल्यूशन के बारे में, तो ये सारी चीज़ें हम लोग पता करते हैं। There is need to switch over to alternative fuel instead of the fossil fuel for our energy requirement. These could be solar energy, hydro power and wind energy. तो देखिए हम लोग को वही बताया जा रहा है कि यहाँ पे कुल मिला के हमको ये समझ में आया कि जो ज़रूरत है वो क्या है कि हम अपने फ्यूल को स्विच कर दें। देखिए फॉसिल फ्यूल को हम लोग किस पे स्विच कर दें, सोलर एनर्जी, हाइड्रो पावर में। फॉसिल फ्यूल क्या होते हैं? फॉसिल फ्यूल वो होते हैं जो हमें ज़मीन के अंदर से मिलते हैं, जैसे पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया। तो इनको क्या, इनको जलाने से बहुत सारी हार्मफुल गैस निकलती हैं जो हमारे लिए अच्छी नहीं होती हैं, इसलिए हम लोगों को इनको नहीं करना चाहिए यूज, बल्कि सोलर एनर्जी, हाइड्रो पावर और विंड एनर्जी का यूज करना चाहिए, क्योंकि इससे कुछ ऐसी गैस भी नहीं निकलती हैं जो हमारे लिए या हमारी हेल्थ के लिए हार्म हो। तो इसलिए इस मतलब बोला जाता है कि हम लोगों को अपना जो फ्यूल है वो स्विच कर देना चाहिए। Small contribution on our part can make a huge difference in the state of the environment. We can plant trees and nature of one already present in the neighborhood. Do you know about when Van Mahotsav, when lakh of um, trees are planted in July every year? तो हम लोगों को कुल मिला के क्या बहुत इन्वायरमेंट को अपना बहुत अधिक से अधिक इन्वायरमेंट को हमें क्लीन रखना है, प्लांटेड वगैरह करना है, जिससे कि हमारा इन्वायरमेंट जो है वो क्लीन रह सके। तो आप लोगों ने वन महोत्सव का नाम सुना होगा, वहाँ पे हर ईयर में मतलब एवरी ईयर जुलाई के मंथ में वहाँ पे लाख ट्री लगाए जाते हैं, बहुत सारे वहाँ पे ट्री प्लांटेड किए जाते हैं। देखिए इस पिक्चर पे भी यहाँ पे बच्चे बहुत सारे ट्री जो है वो प्लांटेड कर रहे हैं।
तो यही चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। नेक्स्ट हम लोग आते हैं वाटर पॉल्यूशन के बारे में। देखिए एयर पॉल्यूशन हमारा कंप्लीट हो गया, इसके लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए वो भी बता दिया गया। अब वाटर पॉल्यूशन को हम लोग पढ़ते हैं। In class seventh you learn that water is a precious resource. आप लोगों ने क्लास सेवन्थ में पढ़ा है कि वाटर जो है वो प्रीशियस रिसोर्स है। Think and list the various activity in which we need water. तो सोचिए और लिस्ट बनाइए कि ऐसी कौन-कौन सी एक्टिविटी है जिसमें हमें वाटर की ज़रूरत पड़ती है। तो देखिए ऐसी कोई भी एक्टिविटी नहीं है जिसमें हमें वाटर की ज़रूरत ना पड़ती हो, हमें हर एक काम के लिए वाटर की ज़रूरत पड़ती है। We saw that water is becoming source due to increase in population, industries and agriculture activity. You have also studied how water becomes, uh, becomes dirty after we use it for washing cloth, bathing etcetera. This means that we are adding some material to the water which spoil its quality and change its smell and color. तो देखिए हम लोग पानी की हम लोग को हर चीज़ के लिए ज़रूरत पड़ती है, लेकिन ये सोचिए कि पानी किस तरीके से गंदा कर दिया जाता है। तो क्या होता है, जब हम लोग क्लॉथ को वॉशिंग करते हैं, नहाते धोते हैं, तो उस पर क्या होता है और बहुत सारे मटेरियल जो है वो मिल जाते हैं जिससे ऑयल को, जिससे पानी को क्या कर देते हैं, स्पॉइल कर देते हैं और उसकी क्वालिटी, स्मेल और कलर सब कुछ चेंज हो जाता है। Whenever harmful substances such as sewage, toxic chemical, silt etcetera get mixed with water, the water become polluted. The substances that pollute water are called water pollutant. तो देखिए क्या होता है, जब वाटर में बहुत सारे हार्मफुल सब्सटेंसेस मिल जाते हैं, जैसे सीवेज, सीवेज मतलब होता है जो घर का कचरा निकलता है, टॉक्सिक केमिकल मतलब जो इंडस्ट्री वगैरह से टॉक्सिन वगैरह निकलता है वो हो गया, सिल्ट हो गई। तो जब ये नॉर्मल वाटर पे मिक्स हो जाता है तो जो हमारा वाटर है वो पॉल्यूटेड हो जाता है और इस सब्सटेंसेस को जो कि वाटर को पॉल्यूट करता है इसको वाटर पॉल्यूटेंट बोलते हैं। नेक्स्ट है how does water get polluted, case study. अब चलिए अब हम लोग देखते हैं कि वाटर जो है वो किस तरीके से पॉल्यूटेड होता है। Ganga is one of the most famous river of India. हम लोग जानते हैं कि जो गंगा है वो हमारे इंडिया की बहुत फेमस रिवर है। It substance It sustains most of the northern, central and eastern Indian population. Million of people depend on it for their daily need and, uh, livelihood. तो देखिए क्या है कि जो गंगा है, गंगा रिवर है, उस पर बहुत सारे पीपल जो हैं वो डिपेंडेंट है, अपनी बेसिक नीड के लिए गंगा पे ही डिपेंडेंट है। और देखिए क्या होता जा रहा है, गंगा को हम लोग बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड करते जा रहे हैं, क्योंकि क्या होता है यहाँ इस पैराग्राफ में बताया गया है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, इसमें क्या लिखा है मैं वो बता रही हूँ। तो इस पर क्या होता है, बहुत सारे लोग अपने घर का कचरा है, है ना, पुराने घर में जो भी कबाड़ वगैरह पड़ा है उस पानी में बहाते हैं लोग, पुराने भगवान हैं, है ना, बहुत सारे कागज़ है, फूल माला पत्ती, तो ये सारी चीज़ें क्या करते हैं, जो गार्बेज होता है वो उस पर गंगा पे डाल देते हैं, डेड बॉडी वगैरह हो गया। तो क्या होगा, बस जब हम लोग गंगा रिवर जो है इतनी पवित्र है हम लोगों के लिए, लेकिन उसके बाद भी हम लोग उस पर कचरा डाल रहे हैं, तो क्या हो रहा है, हमारी जो गंगा रिवर है वो पॉल्यूटेड हो रही है, जो कि ये बहुत डेंजरस प्रॉब्लम है। An ambitious plan to save the river called the Ganga Action Plan was launched in 1985। देखिए गंगा जो है वो पॉल्यूटेड फ्री रहे इसके लिए 1985 पे एक गंगा एक्शन प्लान लॉन्च किया गया था, जिसका एम था कि गंगा रिवर को हमें सेव करना है। It aim to reduce the population level in the river. However, the increasing population and industrialization have already damaged uh, this mighty river beyond repair. Now the government of India has launched a new initiative known as National Mission for Clean Ganga in 2016। तो देखिए जो प्लान पहले गंगा एक्शन प्लान लाया गया था बट ये सक्सेसफुल नहीं था। उसके बाद भी कुछ कोई लोग मतलब गंगा रिवर की साफ़ सफाई पे ध्यान नहीं देते थे। लोग पहले की तरह जैसे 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 पॉपुलेशन बढ़ रही है वैसे वैसे मतलब जो पॉल्यूशन है वो और ज़्यादा बढ़ रही है। पॉपुलेशन बढ़ने के बाद लोग कचरा वगैरह ज़्यादा उस पर डालते जा रहे हैं। तो इसके लिए एक और मतलब प्लान लॉन्च किया गया जिसे बोला जाता है एन एम सी जी, मतलब national mission for clean Ganga. 2016 पे एक ये और प्लान जो था वो लॉन्च किया गया था। तो इसमें वही मतलब कई सारी चीज़ें इसमें बताई गई थी कि इसको साफ़ किया जाए गंगा को किस तरीके से हम लोग इसको, इसके अंदर मतलब बहुत सारी चीज़ें बताई गई थी कि किस तरह से हम अपनी गंगा को क्लीन रख सकते हैं। जो पॉल्यूशन वगैरह है हम लोग ऐसे उसको नहीं डालें कि हर चीज़ हम लोग गंगा में बहा रहे हैं। पुरानी मूर्तियाँ हैं, गार्बेज है, फ्लावर है, भगवान के चढ़े हुए फूल माला पत्तियाँ हैं, तो पॉलीथीन बैग्स हैं, तो ऐसे हम लोग रिवर पे पे नहीं फेंकें। तब ये सारी चीज़ें इस पर बताई गई थी। तो इसको आप लोग वही डिटेल से पढ़िएगा। इसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट टॉपिक 18.8, what is the potable water and how is water purified. तो पोटेबल वाटर क्या होता है और इसको किस तरीके से प्यूरिफाई किया जाता है। Boojho is very upset. He tells Paheli that he drank water which looked clear and was without any smell but still he fell sick. तो देखिए बूझो जो है वो बहुत अपसेट है क्योंकि वो पहेली को बता रहा है कि उसने एक मतलब स्कूल अपने उसने स्कूल पे वाटर पिया था जो कि एकदम क्लीन दिख रहा था, उसमें कोई स्मेल भी नहीं थी, बट उसके बाद भी वो बीमार पड़ गया। Paheli explain that water which looks clean may still have decreases still have diseases carrying micro organism and dissolved impurity. तो पहेली जो है वो एक्सप्लेन करती है कि कुछ वाटर ऐसा होता है जो हमें देखने से तो क्लीन दिखाई देता है बट उसके अंदर बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म बहुत सारी इम्प्योरिटी घुली रहती है। So it is essential to purify water before drinking, for example by boiling. तो बताया जा रहा है कि तो हमको ज़रूरत क्या है कि हमको पानी पीने से पहले उसको प्योरीफाई करें, मतलब हम लोग उसको बॉइलिंग कर सकते हैं, उबाल सकते हैं। Water which is suitable for drinking is called potable water. तो देखिए पोटेबल वाटर क्या होता है, ऐसा वाटर जो कि हमारे पीने के लिए सुटेबल होता है उसे हम लोग पोटेबल वाटर कहते हैं। You have seen have how various physical and chemical process in the sewage treatment plant help to clean water before discharging it to into water body. Similarly, muni-, uh, municipal body treat the water before supplying to its household. तो यही सब बताया जा रहा है कि बहुत सारी इसमें प्रोसेस होती हैं फिजिकल और केमिकल, जिससे हमें वाटर को प्योरीफाई करके ही अपने यूज में लेना चाहिए। तो यही यहाँ पे बताया जा रहा है। फिर हम लोग नेक्स्ट आते हैं 18.9 what can be done, मतलब वाटर को बचाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, यहाँ पे ये बताया गया है। Law of industrial, industrial unit should be strictly implemented so that polluted water is not disposed of directly into river and lake. Water treatment plant should be installed in all industries area. At our industrial individual level, we should consequently save water and not waste it. Reduce, reuse and recycle should be our mantra. तो देखिए क्या होता है, इसके लिए बहुत एक लॉ जो है वो इम्प्लीमेंटेड किया गया है। यदि हम लोग रिवर लेक पे पानी हम लोग डालते हैं तो हम लोग उस पर ऐसा पानी डालें जो कि एकदम साफ़ हो, मतलब पानी को यदि हमें रिवर पे डालना, डाल रहे हैं तो उसको साफ़ सुथरा करके ही उसके बाद डालें। वाटर ट्रीटमेंट प्लांट इंस्टॉल होने चाहिए इंडस्ट्रियल एरिया पे, और हमें हमेशा इस मंत्र को ध्यान देना चाहिए कि रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल, इस मंत्र को हमें हमेशा माइंड पे रख के काम करना चाहिए। Think of your daily routine, how can you save water. अब सोचिए हम लोग अपने डेली रूटीन में किस तरीके से वाटर को सेव कर सकते हैं। We can think of creative idea like reusing water used for washing and for other household task. अब देखिए यहाँ पे पानी को हम लोग रीयूज कैसे करें वो बताया जा रहा है। For example, water used for washing vegetable may be use to water plant in the garden. तो देखिए क्या करना है, जैसे हम लोग सब्जियाँ वगैरह धोते हैं तो वो जो पानी है उसको हम लोग क्या करें, अपने गार्डन पे यूज कर लें, तो वो रीयूज करना कहला गया, मतलब ऐसे उसको वेस्ट ना करके उसको गार्डन में प्लांट को दे दें। Pollution is no longer a distant phenomena, it is affecting the quantity, the quality of our daily lives. Unless we all realize our responsibility and start using environment friendly process, the very survival of our planet is in the danger. तो देखिए हम लोगों को पानी को क्या करना चाहिए, बचा के रखना चाहिए, हमें अपने इन्वायरमेंट को फ्रेंडली, मतलब उसके साथ इको फ्रेंडली रिलेशन बनाना चाहिए है, नहीं तो हमारा जो प्लानट है, हमारी अर्थ है, वो बहुत डेंजर कंडीशन पे चली जाएगी। तो तो इस तरीके से ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ। I hope आपको चैप्टर बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। तो यदि चैप्टर समझ में आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। Okay, thank you so much.